चर्चा करें, पहला, प्रित्वी की सतह से उपर की ओर जाने पर ध्वनी पर क्या प्रभाव पड़ेगा, दूसरा, क्या अंतरिक्ष में भी ध्वनी सुनाई देगी, कारण दें, तीसरा, बारिश के मौसम में बिजली कड़कडाने पर हमें रोश्नी पहले दिखाई देती है और कड़कडाने की ध्वनी कुछ छण बाद सुनाई देती है, क्यूं? ध्वनी और माध्यम, अब तक हमने पढ़ा कि ध्वनी संचरन माध्यमों के घनत्व पर निर्भर करता है, सोचो यदि माध्यम ही ना हो, तो क्या ध्वनी हम तक पहुँचेगी? यह जाचने के लिए यह प्रयोग किया गया, प्रयोग, प्रयोग चित्रक्रमांग छे में एक विद्युद घंटी और कांच का एक बेलजार लिया गया, घंटी को बेलजार में लटका कर, बेलजार को निर्वात पंप से जोड़ा गया, घंटी के स्विच को दबाने पर उसकी आवाज सुनाई जब निर्वात पंप से बेलजार की वायू को धीरे धीरे बाहर निकाला गया, तब घंटी की ध्वनी धीमी पढ़ने लगी, यद्यपी उसमें पहले जैसे ही विद्युत थारा प्रवाहित हो रही थी, जब बेलजार की समस्त वायू निकाल दी गई, तो घंटी की ध्वनी बंद हो गई, इस प्रयोग से यह निशकर्ष निकाला गया, कि निर्वात में ध्वनी संचरित नहीं होती, अर्थात ध्वनी को सुनने के लिए माध्धम की आवशक्ता होती है, ध्वनी तरंगे निर्वात में संचरित नहीं होती, क्योंकि निर्वात में संपीडन तथा विरलन के लिए कण उपस्थित नहीं होते। सोचें, चंद्रमा पर वायू मंडल ना होने पर क्या वहां अंतरिक्ष यात्री बात कर पाएंगे? कारण देजिए।